नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Sunil Patidar और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube channel Dr. Patidar's Homeopathic Centre Bhopal में। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से हम आपके लिए लेके आते हैं हेल्थ इन्फॉर्मेशन, साथ साथ हम डिसीज़ के बारे में बात करते हैं और कैसे इनके symptoms के साथ डील किया जाए। और most important part of the video की मैं आपको बताता हूँ होम्योपैथिक दवाइयाँ जो कि आपको बीमारी से लड़ने में मदद कर सकती हैं। तो दोस्तों, आज जो हमने टॉपिक सिलेक्ट किया है वह है Stuffy Nose, यानी कि नाक का बंद हो जाना, नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन। दोस्तों, अ, कई सारी ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें कि नाक आपकी बंद हो जाती है, आप खुल के सांस नहीं ले पाते हैं। दोस्तों, कई बार की ये सामान्य सर्दी जुकाम के साथ जो है हो सकती है समस्या और कई बार इसके कारण बड़े भी हो सकते हैं। तो हम डिटेल में बात करेंगे कि इनके जो है पीछे क्या कारण होते हैं और किस तरह आप homeopathy की मदद से आपकी नोज ब्लॉक की समस्या को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिए, ताकि जब भी मैं कोई हेल्थ रिलेटेड वीडियो आपके लिए लेके आऊँ आप तक उसकी जानकारी जल्द से जल्द पहुँच पाए। दोस्तों, जान लेते हैं कि ऐसे क्या कारण है जिसकी Stuffy Nose, नोज ब्लॉक के जो है कारण बनते हैं। दोस्तों, यदि आपको allergic rhinitis की समस्या रहती है, यदि आपको बार-बार छींकें आती है, नज़ला जुकाम रहता है, आँख से, अ, पानी आता है, नाक जो है रनिंग नोज रहती है, यदि आपको इस तरह की समस्या है allergic rhinitis की, तो दोस्तों आपको हो सकता है nasal blockage, यानी कि इसके चलते आपकी नाक जो है वो बंद हो सकती है। तो दोस्तों, इसकी जो प्रमुख दवाइयाँ हैं इसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे कि यदि आपकी नाक से यदि पतला पानी जो है पानी की तरह पतला पानी आता है, लगातार छींकें आती है, वायलेंट स्नीजिंग रहती है, नाक में खुजली होती है, आंख में जलन होती है, नाक में जलन होती है, दोस्तों इस तरह की कंडीशन को सॉल्व करने के लिए आपको यूज़ करनी है नेट्रम म्यूर 30, दो बूंद सुबह, दो दोपहर को और दो रात को। दोस्तों साथ साथ यदि नोज ब्लॉक है तो ये जो है आपके नोज ब्लॉक है इसको ठीक कर देगी और साथ में आपके allergic rhinitis में काफ़ी relief देगी। दोस्तों allergic rhinitis के लिए और भी दवाइयाँ हैं जैसे कि आर्सेनिक एल्बम और सेबेडिला डोज, इसी तरह आप जो है इनको यूज़ कर सकते हैं। मेरा एक ऑलरेडी इस पे चैनल पे वीडियो बना हुआ है allergic rhinitis के लिए, फुल डिटेल इसमें दी गई है दोस्तों, आप वो भी देख सकते हैं। यदि आपका कारण है कि एलर्जिक साइनसाइटिस है आपको, यानी कि आपको एक्यूट या क्रॉनिक साइनसाइटिस है, जिसमें कि क्या होता है शॉर्ट में मैं बताता हूँ। दोस्तों, जो आपकी स्कल बोन है इसमें कई सारे होलो स्पेस होते हैं जो कि आपको इन्फेक्शन से बचाते हैं, तो एयर कैविटी स्पेस रहते हैं ये दोस्तों। जब इन्फेक्शन के चलते इसमें, अ, म्यूकस का जो है, अ, फिलअप हो जाता है, म्यूकस इसमें ज़्यादा बनने लगता है दोस्तों, तो ऐसी कंडीशन में आपकी नोज ब्लॉक होने के चांस बनते हैं। यदि आपको एलर्जिक साइनसाइटिस है, क्रॉनिक साइनसाइटिस है, तो जो है इसकी प्रमुख जो दवाई है दोस्तों वह है काली बाइक्रोम 30 और हाइड्रेस्टिस 30। दोस्तों ये जो कंडीशन है जिसमें कि आपका, अ, साइनस का आपको इन्फेक्शन हो गया है और इस कंडीशन में आपकी नोज़ ब्लॉक होती है तो आपको प्रयोग करनी है ये दो दवाइयाँ। थर्ड नंबर जो इसका कारण है दोस्तों वह है nasal polyps, यानी कि आपके नाक की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, यानी कि जिसको नाक की झिल्ली कहा जाता है दोस्तों, इसका काम होता है म्यूकस का प्रोडक्शन करना। दोस्तों जब क्रॉनिक इन्फेक्शन के चलते, क्रॉनिक एलर्जी के चलते जब ये रिपीटेड बार बार जब एलर्जी और इन्फेक्शन व्यक्ति को होते हैं दोस्तों, तो ये नाक की जो म्यूकस मेम्ब्रेन जिसको झिल्ली कहा जाता है, ये अपने आकार में बढ़ जाती है और ये nasal polyps का शेप ले लेती है, यानी कि एक मांस होता है इसको कि नाक में मांस का बढ़ जाना भी बोलते हैं। तो दोस्तों ये कई बार लेफ्ट साइड होता है, कभी राइट साइड होता है, कभी साइनस में, कभी एंट्रोकोनल रहता है। homeopathy में कई सारी अच्छी दवाइयाँ हैं दोस्तों, और जो है कि ये आपके nasal polyps भी ठीक हो जाएंगे। और इसकी वजह से ये क्या करते हैं दोस्तों कि ये ऑब्स्ट्रक्शन कॉज करते हैं आपको, क्योंकि नाक का जो ये स्पेस है जहाँ से एयर जा रही है, ये इसमें एक रुकावट का काम करते हैं और ये जो कारण होता है ये भी एक एलर्जी की कंडीशन में जो है nasal polyps हो जाते हैं दोस्तों। तो इसकी कई सारी अच्छी दवाइयाँ हैं homeopathy में जो कि आपको इससे निजात दिला सकती हैं। तो दोस्तों nasal polyps में जो हम लोग जो देते हैं वो जो मेन दवाई है दोस्तों वह है लेमना माइनर थर्टी, और इसको जो है आपको दो बूंद सुबह, दो दोपहर को, दो रात को यूज़ करना होता है। चाहे पॉलिप आपका लेफ्ट साइड का हो चाहे राइट साइड का हो, दोनों ही तरह के nasal polyps में जो है काफ़ी इफेक्टिव दवाई है दोस्तों। और नेक्स्ट जो दवाइयाँ हैं अपनी वह है सिंगुनेरिया कैनाडेंसिस थर्टी, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं symptoms के अकॉर्डिंग। और जो है थर्ड नंबर जो है अपनी टुक्रियम मेट। दोस्तों ये कई सारी दवाइयाँ हैं अच्छी जो कि आपको जो है इसमें मदद कर सकती है nasal polyps के जो है इसको पूरी तरीके से डिसॉल्व करने में और साथ साथ nasal blockage की समस्या को ठीक करने में। दोस्तों नेक्स्ट जो इसका कारण बनता है वह है एडिनॉइड हाइपरट्रॉफी। बच्चों में हम देखते हैं कि जो छोटी उम्र के जो बच्चे हैं लगभग पाँच सात साल के, उनको दोस्तों टॉन्सिल्स के पास में एक लिम्फोइड टिश्यू पाया जाता है जिसको कि एडिनॉइड्स कहते हैं। ये भी हमें एक इन्फेक्शन से बचाने का जो काम करता है दोस्तों। लेकिन जिन लोगों को बार बार इन्फेक्शन होते हैं जिन बच्चों को, उनमें देखा जाता है कि इनकी हाइपरट्रॉफी हो जाती है, जिनके चलते उनको भी नोज ब्लॉक की समस्या आने लगती है। बच्चा इतना परेशान हो जाता है कि रात में उसकी नींद खुल जाती है और जो है वो मुंह से सांस लेना उसको पड़ता है। पेरेंट्स भी घबरा जाते हैं कि क्या किया जाए इस कंडीशन में दोस्तों। उसमें homeopathy में कई सारी अच्छी दवाइयाँ हैं दोस्तों, मैं आपसे दवाइयाँ शेयर करता हूँ यहाँ पे। यदि आपको इस तरह की कंडीशन है बच्चे को तो आपको देनी है सेम्बुकस नाइग्रा थर्टी और दो बूंद सुबह, दो दोपहर को, दो रात को, डायरेक्ट ऑन टंग। इसकी और भी कई सारी अच्छी दवाइयाँ हैं दोस्तों, आप homeopathy डॉक्टर से कंसल्ट करके आप जो है इसका पूरा ट्रीटमेंट जो है कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन कारण की तरफ चलते हैं कि और क्या कारण हो सकते हैं जो कि आपकी नोज को ब्लॉक करते हैं। उसमें कारण बनता है दोस्तों dns, और dns को बोला जाता है डेविएटेड नेजल सेप्टम, यानी कि नाक का ये जो नेजल सेप्टम है, नाक को जो बीच में से पार्टीशन जो करता है नेजल सेप्टम दोस्तों, इसका अलाइनमेंट चेंज हो जाता है। ये जिसको डॉक्टर बोलते हैं कि नाक की हड्डी टेढ़ी हो गई है।
दोस्तों ये जब तक ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जब तक ये नहीं है कि dns की समस्या बहुत सीवियर नहीं है तब तक आपको सर्जरी नहीं करानी चाहिए। और कई बार होता यह है कि कई लोग बिना डीप कारण के ही जो है सर्जरी उसकी करवा लेते हैं nasal blockage को खोलने के लिए। पर दोस्तों dns इतना ज़्यादा नहीं होता है कि आपकी वो नाक के पासेस को जो है ब्लॉक करे, लेकिन जो जिनकी टेंडेंसी ऐसी है कि जिनको बार बार जो है एलर्जी हो जाती है, बार बार जिनको कि nasal polyps है साथ में कोई इन्फेक्शन हो गया है साथ में, तो दोस्तों ये कंडीशन बनती है कि आपका हंड्रेड परसेंट nasal blockage हो गया है किसी एक साइड का, तो इसके लिए आप घबरा जाते हैं और जो आप सर्जरी करा लेते हैं। लेकिन दोस्तों जब तक homeopathic में ट्रीटमेंट है, बाकी सारे समस्याओं के लिए आपके <clears throat> राइनाइटिस की समस्या हो, आपके साइनसाइटिस की समस्या हो, आपको आपके nasal polyp की समस्या हो, जब तक ये इनका ट्रीटमेंट है दोस्तों आपको dns के लिए सर्जरी नहीं करानी चाहिए। तो ये भी एक कारण बनता है दोस्तों आपका nasal blockage का। नेक्स्ट जो कारण है दोस्तों वह है कॉमन कोल्ड। और कॉमन कोल्ड में अपन देखते हैं कि जब मौसम चेंज हुआ, सर्दियों के मौसम में जिनको कि बार बार जो है सर्दी खांसी हो जाती है, उनको भी देखा जाता है कि nasal blockage हो जाता है, उनको जो है रात में कई बार सांस लेने में दिक्कत आती है। दोस्तों ऐसी कंडीशन में आपको प्रयोग करनी है नक्स वोमिका थर्टी। यदि आपने कुछ ठंडा खाया पिया है, आपकी सर्दी हो रही है, सर्दी के साथ में nasal blockage की समस्या आ रही है, इसमें नक्स वोमिका थर्टी यूज़ करनी है। और साथ में यदि रात को आपको नोज ब्लॉक हो जाती है, जब आप दिन के टाइम रहते हैं तो आपको जो है रनिंग नोज रहती है उसमें, और जब आप आ, कमरे में आते हैं, आप जब आ, किसी पैक्ड रूम में जब जाते हैं तब आपकी जो है वो लेटने पे नोज ब्लॉक हो जाती है। ऐसी कंडीशन में दोस्तों प्रयोग करनी है नक्स वोमिका थर्टी, दो बूंद सुबह, दो दोपहर को और दो रात। दोस्तों ये सब कुछ कारण रहे और इनकी मैंने आपको दवाइयाँ बताई। और यदि आप और भी कोई पॉइंट छूट गया है आप मुझसे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं, और जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और informative video है तो प्लीज़ आप इसको लाइक कर दीजिए और दोस्तों तक जो है इसको शेयर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।